प्रधानमंत्री narendra modi ने आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती पर इंडिया गेट पर उनकी होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया है। दरअसल इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की ग्रेनाइट की प्रतिमा लगाई जानी है। जब तक वो बनकर तैयार नहीं होगी, आप इंडिया गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की होलोग्राम प्रतिमा को देख सकते हैं। नेताजी की मूर्ति 28 फीट ऊंची और 6 फीट चौड़ी होगी। तेलंगाना में ये मूर्ति तैयार की जा रही है और माना जा रहा है कि अगस्त तक ये मूर्ति तैयार हो जाएगी। इंडिया गेट पर हर कोने से ये मूर्ति दिखाई देगी और इस मूर्ति को ग्रेनाइट से बनाया जाएगा। इंडिया गेट के पास एक छतरी के नीचे मूर्ति स्थापित होगी। 1968 के बाद से ये छतरी लगातार खाली रही। सांस्कृतिक मंत्रालय ने डिजाइन तैयार किया है। नेताजी की मूर्ति एक गणनायक बनाएंगे। अद्वितीय राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय के महानिदेशक हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री narendra modi ने 2019, 20, 21 और 22 के लिए सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार भी प्रदान किए गए। ये कुल 7 पुरस्कार प्रदान किए गए।
ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी और आपदा प्रबंधन मंत्री गोविंद मेघवाल बीकानेर दौरे पर रहे। दोनों ही मंत्री आज राज्यसभा की पूर्व सांसद जमुना बारूपाल के निधन पर शोक संवेदना व्यक्त करने उनके निवास गए। बाद में ऊर्जा मंत्री भंवर सिंह भाटी ने सर्किट हाउस में जनसुनवाई भी की। भाटी ने कहा कि सोलर के क्षेत्र में बेहतर काम हो रहा है। हम चाहते हैं कि Rajasthan में जो औद्योगिक घराने आ रहे हैं उन्हें किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। उन्होंने इन्वेस्टमेंट मीट का हवाला देते हुए बताया कि जैसलमेर और बीकानेर में बड़े औद्योगिक घरानों ने सोलर में इंटरेस्ट दिखाया है। तो इधर प्रतिपक्ष उपनेता राजेंद्र राठौड़ ने तीनों मंत्रियों पर निशाना साधते हुए कहा कि बीकानेर के ये तीनों मंत्री ये बता दें कि जो बजट में घोषणा हुई थी वो कितनी पूरी हो चुकी हैं। नया बजट आने को है, लेकिन पिछली बजट घोषणाओं पर भी काम नहीं हुआ। साथ ही साथ राजेंद्र राठौड़ ने ये भी कहा कि किसानों के साथ congress छल कर रही है। कर्ज माफी का जो वादा किया था पूरा नहीं हुआ और अब उनकी संपत्तियां कुर्क हो रही हैं, इसे रोका जाना चाहिए। वसुंधरा राजे को लेकर राजेंद्र राठौड़ का कहना था कि वे नेता हैं और भाजपा के कार्यक्रमों में दिखती रहती हैं।
यूडीएच मंत्री शांति धारीवाल के हवाले से कोटा शहर के लिए एक और बड़ी खुशखबरी। कोटा में चंबल रिवर फ्रंट पार्ट वन का काम 2023 में पूरा होने के बाद Rajasthan सरकार और यूआईटी कोटा शुरू करने जा रही है चंबल रिवर फ्रंट पार्ट टू का भी काम। Chambal river front part two Chambal की बड़ी पुलिया से लेकर के और रेलवे कॉलोनी तक के इलाके में बनने वाला है। धारीवाल ने इसके साथ एक और खुशखबरी सुनाई है और बताया कि रिवर फ्रंट साढ़े सात सौ करोड़ से बढ़कर अब एक हज़ार करोड़ का मेगा प्रोजेक्ट बन चुका है। इससे पहले धारीवाल ने अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को निहारने के लिए आज नाव में बैठ करके और चंबल नदी के बीच तक का सफर तय किया और सफारी के दौरान ही नदी के दोनों किनारों पर तैयार हो रहे कलात्मक घाटों के साथ ही हेरिटेज लुक और विभिन्न डिजाइन्स का बारीकी से आकलन किया। इस दौरान धारीवाल ने डिजाइनर पत्थर और हेरिटेज पत्थर लगाने में देरी पर संवेदक पर जुर्माना ठोकने के निर्देश भी यूआईटी सचिव राजेश जोशी को दिए। साथ ही धारीवाल ने फर्स्ट इंडिया से एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए दावा किया कि एक बार जब रिवर फ्रंट का काम पूरा हो जाएगा तो ये ऐसा नायाब रिवर फ्रंट होगा जो कि साबरमती से लेकर गोमती तक की सभी नदियों पर बने सभी रिवर फ्रंट्स को मात देगा।
Rajasthan के दूसरे बड़े जिले जोधपुर में लगातार कोरोना के मरीज बढ़ने के साथ में जब मौत का आंकड़ा बढ़ने लगा, तब जोधपुर के नए जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने इसे गंभीरता से लेते हुए रविवार के अवकाश होने के बावजूद अधिकारियों की आवश्यक बैठक बुलाई और आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने साफ कहा है कि चाहे रेलवे स्टेशन हो, बस स्टेशन हो या फिर एयरपोर्ट, वहाँ पर जो यात्री आ रहे हैं उनकी भी जांच की जाए। उसके साथ ही उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि वार्ड वाइज जो है वो दौरे किए जाए और हर मरीज पर नजर रखी जाए। उसके अलावा आगे की जो रणनीति है उसको लेकर के भी रैंडम सर्वे को लेकर के तैयारी रखने के निर्देश दिए। उसके साथ ही नए जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने जोधपुर के विभिन्न प्रोजेक्ट देखे, योजनाएं देखी, चाहे पावट अस्पताल की बात करें, रोडवेज बस स्टैंड की बात करें, सुखपुरा बांध की बात करें, मंडोर गार्डन की बात करें या फिर राजमाता कृषि मंडी की बात करें या फिर फुलेबाग कृषि मंडी की बात करें, सभी जगह जाकर के प्रोजेक्ट का जायजा लिया और राज्य सरकार के निर्देश के मुताबिक प्रोजेक्ट को समय पर गुणवत्ता और क्वालिटी से पूरा करने के निर्देश दिए।
भरतपुर के सेवर थाना इलाके में लोधावई टोल प्लाजा के पास ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली ने मारी बाइक को टक्कर। हादसे में तीन दोस्तों की हुई मौके पर मौत। तीनों दोस्त नदबई से भरतपुर जा रहे थे, तभी लोधावई टोल प्लाजा के पास ईंटों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली ने बाइक सवारों को टक्कर मार दी, जिसमें उनकी मौके पर ही मौत हो गई। सेवर पुलिस के द्वारा ट्रैक्टर ट्रॉली का काफी देर तक पीछा किया गया, जिसके बाद ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। घटना की जानकारी के बाद नदबई विधायक जोगिंदर सिंह अवाना भी भरतपुर के आरबीएम अस्पताल पहुंचे और मृतकों के परिजनों को ढांढस बंधाया। विधायक ने कहा, इस दुख की घड़ी में भगवान परिवार को हिम्मत दे। मृतकों के शवों का पोस्टमार्टम करा सब परिजनों को सौंप दिए गए हैं। नदबई के मेहरमपुर गांव में घटना के बाद मातम छाया हुआ है।
नागौर जिले के डीडवाना थाना इलाके के लाडाबास गांव में जमीनी विवाद के चलते दो भाइयों के परिवार आपस में भिड़े। लाडावास गांव में संपत्ति विवाद के चलते दो भाइयों के परिवार आमने सामने हो गए। पुश्तैनी जमीन को लेकर विवाद इतना बढ़ा कि दोनों परिवारों की ओर से धारदार हथियार लेकर आमने सामने हो गए। दो भाइयों के परिवार के नौ जने घायल हुए। एक गंभीर घायल को जयपुर रेफर किया गया। धारदार हथियारों से दोनों परिवारों इस तरह एक दूसरे पर टूट पड़े, जिसमें नौ लोग दोनों तरफ से लहूलुहान हो गए। कुल्हाड़ी पर्चे लोहे के सरिये लेकर दोनों भाइयों के परिवार एक दूसरे पर टूट पड़े। दोनों तरफ नौ लोग घायल हुए। घटना की जानकारी मिलने पर डीडवाना थाना पुलिस घायलों को बांगड़ अस्पताल के ट्रॉमा सेंटर लेकर पहुंची। ट्रॉमा सेंटर में चिकित्सकों ने और नर्सिंग स्टाफ ने तुरंत उपचार शुरू कर दिया। घटना की गंभीरता को देखते हुए डीडवाना उपखंड प्रशासन ने मौके पर पुलिस का अतिरिक्त जाब्ता तैनात किया गया।